Oxford Current English Translation by Professor R K Sinha course में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम आपको 279 एक्सरसाइजेज सॉल्व करवाएंगे। अगर आप सभी एक्सरसाइजेज सॉल्व करना चाहते हैं तो 9051378712 में संपर्क करें। इस एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन वीडियो के लास्ट में दिए जाएंगे। तो आइए करते हैं Oxford Current English Translation exercise 111 of 279, translate into English. Okay, यहाँ पर हम लोग डब्ल्यू एच क्वेश्चंस बनाएंगे। तो आइए पहले मैं आपको स्ट्रक्चर लिखवा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि अगर आपको स्ट्रक्चर पता रहेगा तो आपके लिए आसान होगा। देखिए, हैव के स-, या तो हैव रहता है या तो हैज़ रहेगा, इसके साथ हम लोग सब्जेक्ट यूज़ करते हैं, ठीक है, और फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, उसके साथ अदर वर्ड्स। नेगेटिव में हैव रहेगा या तो हैज़ रहेगा, फिर सब्जेक्ट, not, verb का थर्ड फॉर्म, फिर अदर वर्ड्स। यही चीज़ हम लोग have not का हैवंट, हैज़ not का हैजंट कर सकते हैं, फिर सब्जेक्ट प्लस वर्ब का third form plus other words, ठीक है। ये हमारा स्ट्रक्चर रहता है। अब ये स्ट्रक्चर किसके साथ यूज होगा? सबके साथ। What, when, how, why, where, सबके साथ हम लोग को यही स्ट्रक्चर यूज करना है। पॉजिटिव रहेगा तो पहला वाला और नेगेटिव रहा तो ये दोनों में से कोई भी हम लोग यूज कर सकते हैं। अभी हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल्स करेंगे, ठीक है, आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। वीडियो को पॉज करके पहले खुद से हमेशा आंसर करिएगा, मैं तो आंसर देता ही हूँ, फिर उसे मिला लीजिएगा। वह कहाँ गया है? Where has he gone. Sita कब आई है? When has Sita come. हम लोगों ने क्या किया है? What have we done. Ram क्यों जा चुका है? Why has Ram gone. उसने कैसे परीक्षा पास की है? How has he passed the examination. आपने यह कुर्सी क्यों तोड़ी है? Why have you broken this chair.
आपने मेरी मदद क्यों की है? Why have you helped me? Sita ने यह काम क्यों किया है? Why has Sita done this work? मैंने क्या किया है? What have I done? आपने श्याम को क्यों पीटा है? Why have you beaten Shyam? आपने अपनी गाड़ी क्यों बेची है? Why have you sold your car? Ram ने पत्र क्यों नहीं लिखा है? Why has Ram not written a letter? Short form, why hasn't Ram written a letter? आपने यह काम क्यों नहीं किया है? Why have you not done this work? Short form, why haven't you done this work? ठीक है, नेक्स्ट, तुम वहां क्यों नहीं गए हो? Why have you not gone there? Why haven't you gone there? Shyam क्यों नहीं आया है? Why has Shyam not come? Why hasn't Shyam come? वे अभी तक क्यों नहीं लौटे हैं? Why have they not returned yet? Why haven't they returned yet? तुमने काम समाप्त क्यों नहीं किया है?
Why have you not finished the work? Why haven't you finished the work? उसने मेरी सहायता क्यों नहीं की है? Why has he not helped me? Why hasn't he helped me? वह मुझे क्यों भूल गया है? Why has he forgotten me? तुमने मेरे लिए क्या किया है? What have you done for me? Next, वह कहाँ नहीं गई है? Where has she not gone? Where hasn't she gone? उसने इस सवाल को कैसे बनाया है? How has he solved this question? ठीक है, अब यहाँ ही के जगह अगर आप चाहें तो शी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तुमने श्याम को कहाँ देखा है? Where have you seen Shyam? सरकार ने हम लोगों के लिए क्या किया है? What has the government done for us? Ram क्या कर चुका है? What has Ram done? आपने कैसे यह सोचा है? How have you thought this? तुमने बाघ कहाँ देखा है? Where have you seen the tiger?
ठीक है, आइए सबसे पहले हम लोग वोकैबुलरी लिखते हैं ताकि आपको वर्ड मीनिंग्स याद हो जाए, आपका स्पेलिंग सही रहे हमेशा। Oxford Current English Translation exercise 111 of 279 vocabulary. तोड़ना टू ब्रेक, अभी तक येट अप टू नाउ, लौटना to return to come back, समाप्त करना टू फिनिश टू कंप्लीट, भूलना टू फॉरगेट, सवाल बनाना टू सॉल्व द सम, सोचना to think to reflect upon to to reflect on. ठीक है, यहाँ पर हम लोग क्या देखें, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में कब, क्यों, कैसे, कहाँ, क्या इत्यादि रहने पर वाक्यों की बनावट इस प्रकार हो जाती है। जो हम आपको यहाँ पे बताए थे ये पूरा स्ट्रक्चर देखिए, हैव या हैज, सब्जेक्ट, वर्ब का थर्ड फॉर्म, अगर नेगेटिव रहा तो नॉट, सबके साथ what, when, how, why, where. ठीक है, आप नॉट को हैव के साथ हैवेंट या हैज के साथ हैजेंट के रूप में भी दे सकते हैं। ठीक है, हम यहाँ पे आपको बताए थे हैवेंट या हैजेंट। ओके, आइए हम लोग कुछ और सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स देखते हैं। आपने यह काम क्यों किया है? Why have you done this work? आपने क्या किया है? What have you done? Ram ने गाड़ी क्यों खरीदी है? Why has Ram bought a car? वे लोग कहाँ गए हैं? Where have they gone? बच्चे कब आए हैं? When have the children come? Ram ने ऐसा क्यों किया है? Why has Ram done so? तुमने परीक्षा की तैयारी कैसे की है? How have you prepared for the examination? Ram वहाँ क्यों नहीं गया है? Why has Ram not gone there? Why hasn't Ram gone there? बच्चे क्यों नहीं सोए हैं? Why have the children not slept? Why haven't the children slept? तुमने राम की मदद क्यों नहीं की है? Why have you not helped Ram? Why haven't you helped Ram? Next, उन लोगों ने हम लोगों के लिए क्यों कुछ नहीं किया है? Why have they not done anything for us? Why haven't they done anything for us? Why have they done nothing for us? ठीक है।